हेलो दोस्तो गुड मॉर्निंग मैसल्फ राहूल सॉम लखनौ वेलकम तू माई यूटूब चैनल दोस्तो अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो रेट बड़न दबा के चैनल जरू सस्क्राइब कर ले बैल आइकन दबा के नोटिशन जरूर अन कर ले ताकि जोगी वीडियो अब का नाम चाल लेता हूं क्या नाम में कॉंसर डे है और किस प्रोफिशनल में है हलो माम बुड मॉनिंग क्या नाम है अपका कॉंसर डे आज आपको ड्राइव करते हूए अबी तक आपने कौन-कौन से गेर में कार को चलाया है तो अभी आप रेडी है अपने सीट अर ज अब यहां फस्ट गेर में अलेडी है फस्ट टू डाल दिया अपने लगा हुआ है फस्ट गेर फस्ट गेर लगा हुआ है अभी राइट का सिग्नल दीजिए ताकि पीछे वाले को यह कंफर्म हो जाए ना कि यह गाड़ी वापस चलने जा रही है बिना सिगनल के बढ़ा दोगे तो पीछे वाला कंफियूर हो जाएगा अभी इस ट्रेट चलना है हलका सा राइट दबाके और जाने दो हुआ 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 है कि गट कभी भी खड़ी गाड़ी को पूरा क्लच छोड़के नहीं बढ़ाना है जब भी गाड़ी आपकी खड़ियों फस्ट एमा पर रिलीज करना है अगर आप फुल क्लेच रिलीज करेंगी तो क्या होगा हलका लेट तो गाड़ी आपकी जर्क करके इंजन बुझ जाएगा ठीक है अभी आपको स्ट्रेट जाना है और गोल चकर से राइट लेना तो पहले भी स्पीट मेंटेन करिए थोड़ा सा इस्प राइट वाला पैर ब्रिक पिला और क्लस दबा के सेकंड गेर करो फटा फट जल्दी से चलो छोड़ो जाओ छोड़ो लच छोड़ो क्लच हां हलका लेफ्ट अन तो इसमें टकराएगी हां अभी यहां से राइट जाना धीर गिरे अब राइट तन करो तन करो राइट और वेट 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 अभी सीधी करो श्टेरिंग सीधा गरो और सीधा गरो गड़ तो कि टर्निंग के टाइम अगर आपने एक्सेलेटर पर रखा है आप दबाने एक्सेलेटर लेकिन वह अटोमाटिक दबी जाता है बॉड़ी जब भिलती है या कोई हड़वडाहाट से दब जाता है एक्सेलेटर तो ऐसी कंडिशन में भीड़ nag़ लेके चांक रू जाते हैं हो तो हमें करना क्या है कि जब भी हम कार को कहीं पर टर्न करें हो या कि कोई गोल चकर करें क्जांस करें हो तो वहां पर आपका राइट वाला जो प्रह वह ब्रेक पे होना चाहिए प आपके पैर का वेट भी अगर हलका फुलका ब्रेक भी दब जाएगा ना एक दो परसंट तो उससे कोई दिकत नहीं होगी और अगर आपने एक्सेलिटर पे रखा है और आप दबाना चाहती तो बोडी की मतलब दबाने की बजाए भी पैर रखने से भी हलका सा पैंडल बस अपनी साइडों का हमेशा ध्यान नकिएगा अगर आप राइट और लेफ्ट वाले मिर्यर को चेक नहीं करेंगी तो आपको शायद वो नहीं पता चल पाएगा राइट अखो और राइट दबाओ आप सामने लोग खड़े हैं तो विफोर प्लान करना है पचास से सौ म देखा मैंने क्या बोला आपको हलका और आपने किदर गुमाईश के रही बस यह कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए सारा गेम तो यही है हलका लेफ्ट आओ अब अगर लेफ्ट में अल्री जगे नहीं थी मैंने का हलका राइट को आपने लेफ्ट दबा दिया तो गाड़ी यह बचेगी तो आपको पीछे वाला फॉलो कर रहा है यह पीछे वाली को फालो करें यह बताइए आप गारी को सामने देखके चलाएंगी या पीछे रेक्ट के चलाएंगी तो फेर हलका लेफ्ट आओ ट्रोच ड्रीट यह ज़ाने मत्येट सेमित सब्सक्राइब तो लेफ्ट लेफ्ट अब में टेन करो इस पीड बढ़ाओ थोड़ा सा जाने दो वाइट लाइन को क्रॉस नहीं करना है एपाइट लाइन को ख्रॉस नहीं करना है राइट लाइट वाला जो एरिया वह आपका है राइट वाला जो एरिया वह अपुजट सी गाड़ी आरिये अभी तो थाम निम्हां पो बशारिये है हलका राइट रुको बापस लेट आओ चलो हल्की रीच लो हल्की सी प्लेट को फ्री रखा है और फ्लेच दबा रखा है आपके पैर का जू वेट अगर आप उस पे पैंडल को प्लच फिलेटे चली जाएंगी तो हलका राइट रुको राइट लेफ्ट आओ और लेफ्ट आओ बस जाने दू धीरी अब जो बंदा लेफ्ट में जा रहा है इसको बचाने की पुरी-पुरी जिम्मेदारी आपकी है ठीक है क्योंकि उसको नहीं पता है कि उसके पीछे कौन सी गाड़ी आ रही है तो उसको अगर बीच में चलाओगे तो आपको लोग डिश्ट अब करेंगे हल्का राइट अखो बहसा हूं लेफ्ट आओ जाने दो धीरी धीर और लेफ्ट आओ अचाल का रेस लो कि हूँ अभी चड़ाई दिख रही है आपको यहां स्लोपिंग पर गाड़ी में आप से रुकवाऊंगा फिर रोक रोक के बढ़वाऊंगा ठीक है धलान पर जैसे की हीली एरिया होता है राइट और खोलगा हाँ अभी थोड़ा सा रेस लो लेफ्ट का सिगनल दो फटा फट फट 30 करो ज्ञ़ाई अभी यहां पर कितनी ज्यादा चड़ाई है है तो अब एसी सिच्वेशन में बाइद अपको गए पुरा क्लेस मौलीं पार्किंग से गाड़ी निकाल रहा है घट जाती है तो एसे में अभी आपने फुरा क्लेस rays लेकह गाड़ी तो रोकदी लेके गाड तो गाड़ी को जैसे यहां से स्टार्ट करना है वापस मूप करना तो उसके लिए क्या क्या करेंगी आप बेक छोड़ेंगी तो गाड़ी पीछी जाएगी सबसे पहले यहां पर आपको गेर चेंज करना इसको फर्स्ट गेर करो लेफ्ट दबा के उपर जो हो गया अभी फर्स्ट गेर में गाड़ी आगे क्योंकि गाड़ी को रोक के सेकंड गेर में बढ़ाया नहीं जा सकता है ऐसी कंडिशन में ठीक है यह मैं पैंडलिंग आपको सिखा रहा है एक होता है है अभी आपने पूरा ब्रिक दबा रखा है और अब आपको क्या करना है पहले धीरे धीरे क्लच चोड़ना पूरा नहीं हाफ क्लच चोड़ना जैसे एंडी को नीचे दबा के रोको पंजे को आने दो ऊपर धीरी धीरे और आओ और और बैस थोड़ा सावर बैस और थोड़ा बैस अब ब्रिक छोड़ो ब्रेक बदी तो अब यहां पर क्या करना है गाड़ी को रोक रोक कर अगर चलाना है ऐसी सुच्वेशन में तो सबसे पहले हमको एक चीज़ का ध्यान देना है आपका क्लच और ब्रेक मैचिंग होना बहुत जरूरी है ब्रेक तब तक नीच होना जब तक गाड़ी का इंजन वाइब्रे है अब भी जैसे कि आप ब्रेक इंब फ्रवाइर आप छोड़ा सा थी जोड़ा सा शोड़ो ऊटथ्यजाए जुड़ो चोड़ो पिछे जारी न ऑष्ट यह तो एसी कंडिशन में गाड़ी फीजिसियो फिर वही चाइब पूरा दु है देले टिरे क्लच को रिलीज करो व प्वाइब भी तो अब दीने से ब्रेक चोड़ो जब panels प्वाइब थीरी दीरे हलका एक्सेडेटर लो थोड़ा अब हलका हलका साक्षेड़ कर ले लो हलका साथ चलीटर और लेफट आज़ो लेफट आव लेफट तण करू बाई मैं अभी आप सिद्री कर लो वाड़ी बस सीदि करो श् coalition बबस अब ड़ाँ को फ्री करो प्री करो अब इसथी करोण घ्राइब यहीं कर समझ में हिली एरिया है या बेस्मेंट की पार्किंग से गाड़ी निकाल रहे मौल अगहरा की और तो वहां पर इस चीज की जरूरत पड़ेगी हलका राइट रखो वही हलका राइट रखो और राइथा जाने दो धीरी दीरी तो गाड़ी हमारी पीछे जाने लगती हो छोटी सी गलत है तो सबसे पहले आपको फश्ट गेर करना है उसके बाद पूरा ब्रिक दबाकर रखना तब तक ब्रिक को रिलीज नहीं करना जब तक की गाड़ी आपकी वाइब्रेट नहीं इंजन वाइब्रेट ऐसा लगे कि इंजन अब आगे बढ़ने के लिए रेड़ी हो रहा है ब गाड़ी ना पीछे जाएगी ना आगे जाएगी अगर गाड़ी में लोड जादा है तो आपको ब्रेक से पैर हटाने का मौका मिल गया वापस हलका एक्सेलेटर दबाग के फिर धीरे-धीरे क्लच को रिलीज करो गाड़ी बढ़ जाएगी समझ गे तो यह तरीका है अभी स् हाँ बस अभी राइट वाला पैर ब्रिक पे लाओ पूरा क्लच दबाओ फुल ठर्ड़ डालो बीचो बीच में उपर मिडिल में उपर हाँ जाओ वेरी गुड चलो छोड़ो अभी क्लच जल्दी चोड़ सकती हो आप क्योंकि फर्स्ट गेर में धीरे-धीरे छोड़ा जा अभी स्पीट आप 20 प्लस चलोगे 20 माइनस आओगे तो गाड़ी जटके मारके बंद हो जाएगी इंजन बुझ जाएगा ठीक है तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसंद आये तो इसे लाइक करें शेयर करें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि वीडियो कैसा देंगे दिन आपका शुबू